सो है गाइस, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे front bass, reverse bass, curve bass में डिफरेंस क्या होता है, कौन सा बेस कहाँ ज़्यादा यूज़ होता है और कौन सा बेस कैबिनेट हमें लेना चाहिए। तो चलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहेगा, सभी जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ इस वीडियो में, तो वीडियो के अंत तक देखते रहेगा। तो गाइज़ यहाँ पर हम बिना टाइम वेस्ट किए फटाफट से बात करते हैं, क्योंकि इस जो टॉपिक है वो काफ़ी पेचीदा टॉपिक मतलब पेचीदा टॉपिक है, जो वीडियो है वो ज़्यादा लंबा भी हो सकता है, लेकिन हम थोड़ा सा शॉर्ट कोट में समझाने की कोशिश करेंगे और वीडियो को थोड़ा सा छोटा बनाने की कोशिश करेंगे। तो चलिए फटाफट से बात करते हैं यहाँ पर तीन कैबिनेट के ऊपर। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं Reverse Cabinet और यहाँ पर Front Cabinet और यहाँ पर आपका Curve Cabinet आपको देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर डिफरेंस क्या है इसमें, तो यहाँ पर पहले हम ये समझ लेते हैं कि हमें वाइब्रेशन और पंच मतलब दो चीज़ होते हैं, प्लस यहाँ पर वाइब्रेशन प्लस पंच मतलब तीन चीज़। तो इस कुल मिलाकर के हम ये कह सकते हैं कि आपका साउंड जो है वो कैसा होता है। तो मैं आपको बता देता हूँ फटाफट से। पंच मीन्स ये होता है कि अगर आप पंच चाहते हैं तो पंच में ये होता है कि आपका जो सीना होता है उसमें जो है वार करने टाइप से या फिर धक धक करने टाइप से यहाँ पर आपका जब छाती में लगता है, छाती या फिर जो भी हम सीना बोलते हैं, चेस्ट बोलते हैं, उसमें जब लगता है तो वो आपका पंच होता है। और वहीं वाइब्रेशन के बारे में बात करेंगे तो वाइब्रेशन आपका ये होता है कि आपका पूरा शरीर हिलता है, उसमें जो है यहाँ पर आपका चेस्ट में आपका नहीं मारेगा और यहाँ पर धक धक उतना नहीं करेगा, थोड़ा सा कम करेगा उसमें, और वाइब्रेशन ज़्यादा रहेगा तो उसमें जो है शरीर ज़्यादा हिलता है, मतलब कंपन होता है, तो मतलब वो आपका वाइब्रेशन होता है। और वाइब्रेशन प्लस पंच में ये होगा कि यहाँ पर आपका चेस्ट में भी यहाँ पर आपको धक धक करेगा, प्लस यहाँ पर आपका वाइब्रेशन में पूरा शरीर भी हिलेगा नज़दीक जाने पर। तो ये हो जाते हैं आपका पंच और वाइब्रेशन, और यहाँ पर आपका वाइब्रेशन भी। तो ये कुछ इस प्रकार से यहाँ पर आपका काम करता है और आपको कैसा चाहिए वो आपके ऊपर डिपेंड है। तो यहाँ पर मैं Cabinets बता देता हूँ कि कैबिनेट कहाँ कहाँ यूज़ होते हैं। तो यहाँ पर कैबिनेट के ऊपर और स्पीकर के ऊपर डिपेंड करता है और फ्रीक्वेंसी के ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन मैं आपको थोड़ा सा शॉर्टकट में समझाने की कोशिश करूंगा जिसमें कि वीडियो काफ़ी छोटा बन सके। तो जैसे कि हम बात करते हैं पहले Front Cabinet के ऊपर, जिसमें कि आपका स्पीकर का जो कोन होता है या फिर हम यूँ कहें उसका पर्दा, उसका फेस बाहर की तरफ होता है और मैग्नेट अंदर की तरफ होता है, जो कि आपका फ्लैट मतलब एकदम सीधा सीधा वाला फ्रंट जो होता है उसके बारे में हम बात करें तो यहाँ पर इसमें आपको जो है लॉन्ग थ्रो और पंच काफ़ी अच्छा मिलता है। इसमें हम 1500 वाट का Dual स्पीकर यूज़ करते हैं तो काफ़ी अच्छा काम करेगा, जिसमें कि साढ़े चार इंच वॉइस कॉइल या फिर चार इंच वॉइस कॉइल हम यूज़ कर सकते हैं, जिसमें कि हमें लॉन्ग थ्रो काफ़ी ज़्यादा मिलेगा और यहाँ पर पंच काफ़ी अच्छा मिलेगा। तो लॉन्ग थ्रो मिलेगा मतलब कि पंच आपको मिलना ही मिलना है, पंच मिलेगा तभी आपको लॉन्ग थ्रो मिल सकता है। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, प्लस आपके एरिया के ऊपर डिपेंड करता है कि आपका एरिया में क्या चीज़ ज़्यादा डिमांड है, वाइब्रेशन या फिर वाइब्रेशन प्लस पंच या फिर पंच। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको लेना कौन सा चाहिए, मैं आपको बस बता सकता हूँ। तो यहाँ पर आपको जो है Front Cabinet में पंच काफ़ी अच्छा मिलता है, लॉन्ग थ्रो भी काफ़ी अच्छा मिल जाता है। वहीं हम बात करते हैं यहाँ पर Curve Cabinet के ऊपर, जिसमें कि आपका स्पीकर यहाँ पर फ्रंट के साइड ही होता है, लेकिन स्पीकर थोड़ा सा तिरछा लगता है, जैसे कि आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसमें आपको वाइब्रेशन प्लस पंच भी मिल जाता है। स्पीकर आपको यहाँ पर चूज़ करना है 1500 वाट से ज़्यादा, मतलब कि लगभग 1800 वाट का आरएमएस पावर होना चाहिए, या फिर आप 2000 वाट भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आप 1800 वाट यूज़ करते हैं तो काफ़ी अच्छा रहेगा। आपको पंच भी मिल जाएगा और वाइब्रेशन भी काफ़ी अच्छा मिल जाता है उस वाले कैबिनेट में। तो ये आपका दोनों काम करता है। मैं आपको लास्ट में बताने वाला हूँ कि दोनों मतलब इन सभी कैबिनेट में से कौन सा सबसे ज़्यादा यूज़ होता है। और हम वहीं बात करते हैं यहाँ पर Reverse Cabinet के बारे में, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पर ये भी कर्व टाइप से मॉडल है जो कि एल एफ सीरीज़ में आते हैं। तो इसमें मैग्नेट बाहर है और इसका जो कोन है वो अंदर है। और Reverse Cabinet में और भी आते हैं जो कि एक ही स्पीकर लगता है, जिसमें कि हम पॉप भी पॉप का भी कैबिनेट हम बोल सकते हैं, लेकिन उसको हॉर्न लोड बोलते हैं, और लेकिन वो भी आपका Reverse ही है। और साथ ही साथ डब्लू बिन कैबिनेट भी आपका Reverse Cabinet होता है, लेकिन अभी फ़िलहाल हम इन सभी कैबिनेट के बारे में बात कर रहे हैं। तो इसमें आपका वाइब्रेशन ज़्यादा मिलता है, पंच कम मिलता है, वाइब्रेशन ज़्यादा मिलता है। स्पेशल अगर आप जैसे 15 फीट या फिर 10 फीट के नज़दीक, मतलब डीजे के सामने अब जब आप रहोगे 15 फीट, 20 फीट, 25 फीट के आसपास, उतना में काफ़ी ज़्यादा वाइब्रेशन मिलता है, उससे ज़्यादा दूर जाएंगे। जैसे कि हम बात करते हैं बेस का, अगर हम 50 फीट के अराउंड अगर हम ज़्यादा दूर चले जाते हैं, 50 फीट से अगर हम ज़्यादा दूर चले जाएंगे तो आपको वाइब्रेशन फील जो है वो बहुत कम होगा। और जैसे ही आप सामने रहेंगे, डीजे के एकदम फ्रंट में रहेंगे, तो वहाँ पर आपका जो शरीर है वो पूरा कंपन होगा, मतलब पूरा हिलने लगेगा और नीचे के जो है गिट्टी वगैरह, वो पत्थर वगैरह सारा चीज़ हिलने लगेगा। तो वो वाइब्रेशन इसमें काफ़ी नज़दीक में ज़्यादा काम करता है। तो ये आपको डीजे में काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है। लाइव के लिए उतना सही नहीं है, लाइव के लिए फ्रंट ही आपको काफ़ी अच्छा काम करने को देखने को मिल जाता है। इसमें Reverse वाले में स्पीकर जो यूज़ होते हैं वो आप यहाँ पर कोई भी स्पीकर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आप साढ़े चार इंच से ऊपर का वो स्पीकर जो यूज़ करेंगे तो उसमें जो है काफ़ी अच्छा रहेगा, जो कि 2000 वाट का स्पीकर यूज़ कर सकते हैं। वाइब्रेशन में जैसे स्पीकर ज़्यादा वाटेज का रहेगा तो वो ज़्यादा वाइब्रेशन पैदा करता है, तो आपका 2000 वाट के आसपास स्पीकर होना चाहिए, तो उसमें आपको वाइब्रेशन ज़्यादा मिलते हैं। लेकिन वो आपके एरिया के ऊपर डिपेंड है और आपको क्या चीज़ चाहिए, आपके डीजे में क्या चीज़ कमी है, तो उस हिसाब से आप कैबिनेट लीजिए। अगर आपको ज़्यादा पंच चाहिए तो आप Front Cabinet लीजिए, और पंच और वाइब्रेशन चाहिए तो आप Curve Cabinet लीजिए, जो कि स्पीकर तिरछा लगता है, लेकिन स्पीकर का जो कोन है वो फ्रंट साइड रहता है और उसका मैग्नेट अंदर होता है। और वहीं हम बात करते हैं ओनली हमें वाइब्रेशन अगर डीजे में चाहिए तो हम यहाँ पर इसका Reverse Bass जो है यूज़ करेंगे, जिसमें कि हमें वाइब्रेशन ज़्यादा मिलेगा। अब हम बात कर लेते हैं कि इन तीनों कैबिनेट को सबसे ज़्यादा कौन सा कैबिनेट सेल होता है, इस टाइप से हम बोल सकते हैं, या फिर हम यूँ कहें कि कौन सा कैबिनेट ज़्यादा यूज़ होता है। तो इन तीनों Cabinets में से सबसे ज़्यादा यूज़ यहाँ पर Curve Cabinet होता है। मतलब कि इसमें मतलब ये होता है कि इसमें दोनों काम हो जाता है, वाइब्रेशन भी मिल जाता है, पंच भी मिल जाता है। लेकिन मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि ये एरिया के ऊपर डिपेंड करता है। हमारे एरिया में क्या होता है कि ज़्यादातर फ्रंट यूज़ होता है, मतलब ज़्यादातर हमारे यहाँ पर जो एरिया हमारा है उसमें Front Cabinet ज़्यादा यूज़ होता है। जैसे कि आप ये वाला फ्रंट देख सकते हैं, जैसे कि सिंपली फ्लैट जो है वो फ्रंट, या फिर यहाँ पर Curve Cabinet, कुछ इस प्रकार से यूज़ होते हैं। यहाँ पर Reverse Cabinet उतना ज़्यादा यूज़ नहीं होता है क्योंकि हमारे एरिया में पंच ज़्यादा यहाँ पर डिमांडेड है, मतलब पंच यहाँ पर ज़्यादा चाहिए, मतलब लॉन्ग थ्रो ज़्यादा चाहिए, कुछ इस प्रकार से। लेकिन ये भी है कि ये आप मत समझ लीजिएगा कि लॉन्ग थ्रो वाला जो मतलब पंच जो जिसमें हमें मिलता है ज़्यादा वो नज़दीक में कम बजेगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। पंच वाले में अगर अच्छा पंच मार रहा है तो आप उसके नज़दीक खड़ा भी नहीं हो पाएंगे, क्योंकि उसमें चेस्ट में ज़्यादा यहाँ पर थम्पिंग करता है और वहाँ पर आप खड़े भी नहीं हो पाएंगे। चेस्ट जो आपका पंच होता है वो ज़्यादा खतरनाक होता है, वाइब्रेशन से ज़्यादा खतरनाक मेरे को पंच लगता है, क्योंकि उसमें ज़्यादातर चेस्ट में जो है पूरा मतलब क्या बोलते हैं हैमर से मारने टाइप से लगता है ना, उस टाइप से, मतलब हथौड़ा हम बोलते हैं, उस टाइप से मारने टाइप से लगता है। तो पंच वो ज़्यादा खतरनाक है और वाइब्रेशन थोड़ा नॉर्मल है, जैसे कि पूरा शरीर हिलता है उसमें, मतलब वो भी वाइब्रेशन भी खतरनाक ही है, लेकिन सभी का अलग-अलग मतलब जो है पसंद होता है, तो उस टाइप से जो है यहाँ पर डिपेंड करता है। तो मैंने आपको जो है थोड़ा सा कंफ्यूज भी किया और प्लस यहाँ पर थोड़ा सा बताने की कोशिश भी किया कि आप थोड़ा सा क्लियर हो पाएँ कि किस में ज़्यादा साउंड, कैसा साउंड और किस टाइप से साउंड आपको मिल जाता है। तो I hope दोस्तों थोड़ा बहुत जो है आपको क्लियर कर पाया हूँ, क्योंकि मैं आपको जैसे बताया पेचीदा सवाल है और कोई भी कैबिनेट यूज़ करते हैं वो आपके स्पीकर के ऊपर डिपेंड करता है, आपके फ्रीक्वेंसी के ऊपर डिपेंड करता है, आप किस फ्रीक्वेंसी में यूज़ करते हैं उसके ऊपर भी डिपेंड करता है। लेकिन जो कैबिनेट है उसके ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा डिपेंड होते हैं, मतलब कैबिनेट के ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा प्रभाव पड़ते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया उस टाइप के आपको जो है साउंड मिलने वाला है आपको। जैसे कि आपको मैंने स्पीकर भी बता दिया कि आप कितने वाट का यूज़ करेंगे जिसमें कि आपको कुछ इस प्रकार से साउंड मिलेगा। और एक बात मैं आपको बताना भूल गया कि यहाँ पर लाइव के लिए और डीजे के लिए कौन सा सही रहेगा। तो लाइव के लिए और डीजे के लिए तो यहाँ पर Front Cabinet आप यूज़ करें, जिसमें कि लाइव में ये होता है कि आपको लॉन्ग थ्रो चाहिए ही चाहिए, क्योंकि ऑडियंस जो है वो काफ़ी ज़्यादा दूर रहते हैं, जैसे कि 100 मीटर, कहीं कहीं 200 मीटर भी होते हैं। तो आपको Front Cabinet यूज़ करना चाहिए जिससे कि आपको लॉन्ग थ्रो काफ़ी ज़्यादा मिले। अगर आपके पास मतलब आपका जो इवेंट है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा है तो उसमें सभी प्रकार के मिक्स वाले कैबिनेट यूज़ कर सकते हैं, Reverse या फिर फ्रंट या फिर कर्व। तो कुछ इस प्रकार से जो है आप यूज़ कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और चैनल में पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑल में सेट कर लें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।